दोस्तों वो कहावत तो आपने सुनी होगी ना, कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी। ये बॉलीवुड वाले भी ना कुत्ते की दुम की तरह हो गए, बिल्कुल सीधा होने का नाम नहीं ले रहे। ऐसा क्यों कह रहा हूं, देखिए अभी एक मूवी आने वाली है जिसका नाम है zara hatke zara bachke. लक्ष्मण उटेकर की ये मूवी है और इसके पहले वो ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए मिमी नाम की मूवी बना चुके हैं। एंड सच बता रहा हूँ, वो मूवी ऑडियंस को बहुत पसंद आई थी एंड वो उस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी ज्यादा नंबर ऑफ टाइम्स देखी भी गई थी। अब वो लेकर आए हैं मूवी zara hatke zara bachke. पहले इस मूवी का नाम लुका छिपी 2 रखा जाने वाला था, बट प्रोड्यूसर दिनेश विजन ने कहा कि नहीं, हम इसे zara hatke zara bachke के नाम से रिलीज करेंगे। अब जब इस मूवी का फर्स्ट ट्रेलर आया था तो फर्स्ट ट्रेलर देखकर कुछ समझ में नहीं आ रहा था, एक हल्का सा कंफ्यूजन बना हुआ था कि ये लव स्टोरी है, ये कॉमेडी मूवी है या ये थोड़ी सी सैड स्टोरी है। लेकिन आज इन्होंने इसका ट्रेलर नंबर 2 रिलीज कर दिया है। देखो, पहली बात तो आप जिस हिसाब की मूवी बनाते हो वो मूवी वैसे भी एकदम प्रेडिक्टेबल टाइप की होती है और अब आपने उसका सेकंड ट्रेलर लॉन्च कर दिया है। भाई साहब, सेकंड ट्रेलर देखकर बिल्कुल क्लैरिटी आ गई है कि ये कॉमेडी मूवी है। सारा और विकी एक दूसरे से प्यार करते हैं, इनकी शादी हो जाती है, लेकिन ये एक जॉइंट फैमिली में नहीं रहना चाहते, इन्हें चाहिए अपना खुद का घर, जो शायद इनके पेरेंट्स अलाउ नहीं करते और इसलिए झूठे डिवोर्स का नाटक खेलते हैं। और इसी के आसपास पूरी कहानी बुनी गई होगी। बहुत सारे कॉमेडी सीन्स होंगे, कहीं कहीं पर थोड़ा सा इमोशनल ड्रामा होगा और आखिरी में सब कुछ अच्छा हो जाएगा, जैसा मिमी मूवी में था। और इस तरीके की मूवीज हमें ढेर सारी देखने को भी मिली है पिछले कुछ सालों में। तो अब आपने ट्रेलर 2 लॉन्च करके इस पूरी स्टोरी को हमारे सामने रिवील कर दिया है और जो थोड़ी बहुत जनता थिएटर तक इस मूवी को देखने जाने वाली थी, मुझे लगता है वो भी नहीं जाएंगी, क्योंकि महीना डेढ़ महीना बाद तो ये मूवी किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देखने मिल ही जाएगी, तो हम लोग थोड़ा इंतजार कर लेंगे। इसीलिए मैंने कहा था कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी। खैर, लक्ष्मण उटेकर की मूवीज हमेशा अच्छी होती है और मैं पर्सनली इस मूवी को देखने के लिए एक्साइटेड हूं, लेकिन बस बात वही आकर अटक गई है कि मैं थिएटर जाकर देखूं, चार पांच सौ रुपए खर्च करूं कि घर पर बैठे बैठे फ्री फंड में श्रीखंड का आनंद लूं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, बॉलीवुड वाले सुधरेंगे या नहीं? दिनेश विजन और लक्ष्मण उटेकर की मूवी zara hatke zara bachke थिएटर्स में चलेगी या नहीं? कितना होगा इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन? क्या लगता है आपको, ये मूवी हिट होगी या फ्लॉप? जो भी लगता है एक्सपर्ट्स कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।